हरे कृष्णा। तो आज हम लोग बनाना सीखेंगे kachche Kele ke kofte. बहुत ही आसान, बहुत ही इजी रेसिपी है। इसे आप लोग अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए रेसिपी की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो ये kofte बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कच्चे केले। इसे हम लोग कुकर में डालकर, पानी डालकर एक सीटी हम लोग दे देंगे। बहुत जल्दी ये पक जाते हैं। जब तक कुकर को हम लोग सीटी दे रहे हैं तब तक हम तीन टमाटर, छोटा सा अदरक और दो हरी मिर्च का एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। और ये देखिए हमारे जो केले हैं वो पक चुके हैं, गल चुके हैं अच्छे से। और अब हम इनके छिलके उतार लेंगे। छिलके उतारने के बाद में हम इसे एक मैशर से मैश करेंगे। अच्छे से हमें इसे मैश करना है बहुत ही बढ़िया तरीके से, और बहुत इजीली हो जाता है क्योंकि एक बार अगर पक जाते हैं तो they are very, आप मैशर यूज़ कर सकते हो, हाथ भी यूज़ कर, यूज़ कर सकते हो अगर ठंडे हो जाएँ तो। और उस प्रकार से हम इसका एक बैटर, एक डो रेडी कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बेसन ताकि ये बस एक बंध जाए, बॉल जैसे ये बंध जाए, क्योंकि ये वैसे ही इनकी बाइंडिंग अच्छे से हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट इसमें हम थोड़ा सा बेसन ऐड करेंगे और फिर इसमें हम लोग धनिया, हरी मिर्च और थोड़ा सा नमक हम लोग इसमें डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस प्रकार से हम लोग इसकी छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेंगे। जिस भी साइज़ के आप बनाना चाहते हैं, मैं, मुझे ऐसा लग रहा है मैंने थोड़े से बड़े बना लिए, थोड़े और छोटे बनाने चाहिए थे, बट यस आप जैसे बनाना चाहे वैसे बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने सारे जो है, आ, बनाना के बॉल्स बना के रेडी कर लिए। और अब जो है हम तेल गरम करेंगे और इनको हम तेल में डीप फ्राई कर लेंगे। इसी तली हुई रेसिपी है। फ्रीक्वेंटली बनाना तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगी because इतना तला हुआ है is not good for health, but बीच बीच में हम थोड़ा सा you know अच्छा अलग तला हुआ बना के खा सकते हैं। तो ट्राई ज़रूर करिएगा। इसको हम हर साइड से अच्छे से तल लेंगे और तलने के बाद में हम इन्हें निकाल लेंगे। सारे बॉल्स को अच्छे से बना के हमें रेडी कर लेना है। इसकी जो हम लोग ग्रेवी बनाएंगे, मैं बहुत सिंपल इसकी ग्रेवी बना रही हूँ, बट if you want आप और भी ज़्यादा रिच ग्रेवी बना सकते हैं, जिसकी रेसिपीज़ मैं ऑलरेडी डाल चुकी हूँ चैनल के ऊपर। बट यहाँ पे मैं एक बहुत ही सिंपल रेसिपी, सिंपल जो है इसकी ग्रेवी बनाने वाली हूँ। अभी हमारे बॉल्स तल चुके हैं। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे तेल डाला है और इसमें मैं डालूंगी जीरा। जीरा जब भुन जाएगा तब हम इसमें डायरेक्टली जो हमने टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट रेडी किया था वो पेस्ट हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे हम अच्छे से पकाएंगे। और जो नॉर्मल सब्जी में हम लोग धनिया पाउडर, टर्म, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर हम लोग डालते हैं वो हम इसमें डाल देंगे और हम इसे बहुत अच्छे से पकाएंगे। थोड़ा सा मैंने एंड में इसमें गरम मसाला डाल दिया और जब तक इसने तेल छोड़ा तब तक हम इसे पकाएंगे। जो हमारी नॉर्मल प्रोसेस सारी सब्जियों को लेके होती है आ, वैसे ही हम यहाँ पर करने वाले हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया। जिस भी कंसिस्टेंसी की आप ग्रेवी बनाना चाहते हैं, मैंने थोड़ा सा थिक ही रखा था, बिल्कुल पतली नहीं बनाई थी, पर अगर आप बहुत पतली बनाना चाहते हो थोड़ा सा पानी ज़्यादा ऐड करेगा। Then उसके हिसाब से ध्यान रखिएगा कि आप टमाटर वाली ग्रेवी, ग्रेवी भी उतनी ज़्यादा बनाएं, अदरवाइज़ पूरा पानी पानी जैसा आपका हो जाएगा ये इसकी ग्रेवी। सो अब हम यहाँ पे डालेंगे हमारे जो बनाना के जो हमने kofte बनाए हैं, केले के जो kofte तो तल के बनाए थे वो हम इसमें डाल देंगे और फिर हम इसको ढककर करीबन 10 मिनट के लिए मध्यम आंच पर पकने देंगे। एंड आफ्टर 10 मिनट्स हम इसे ओपन करेंगे and we will see that the, the The sabji is absolutely ready. अब हम इसके ऊपर हरा धनिया या जैसे भी आप गार्निश करना चाहते हैं वैसे गार्निश करिएगा। मैंने थोड़ा सा इसके ऊपर पनीर कद्दूकस करके डाल दिया था ताकि एक अच्छा जो है लुक भी आ जाए और थोड़ा टेस्ट भी आ जाए। तो इस तरीके से हमारी जो है kofte, kele ke kofte की सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाती है। इसे पराठे के साथ में खाइए, पूरी के साथ में खाइए, रोटी के साथ में खाइए, जैसे खाना चाहते हैं वैसे खाइए। बहुत ही आसान, बहुत ही इजी रेसिपी है। भोग लगा के खाइएगा।
ऊपर कर ऊपर कैमरा।
और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए एंड लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
है ना? तो ये बस इतनी इतनी काफ़ी है।
हरे कृष्णा, राधे राधे।
अब इसकी फ़ोटो